hello doston, आज की इस video में हम nyaypalika के topic को पूरी तरह कवर करेंगे, तो प्लीज़ आप video को बस पूरा देखना, सारी चीज़ें आपके syllabus के अकॉर्डिंग की जा रही हैं, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, सरकार की अगर हम बात करें तो सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका जो कानून बनाती है, न्याय कार्यपालिका जो शासन करती है, जिसमें प्रमुख लीडर होते हैं जैसे कि प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, वो कार्यपालिका में आते हैं, और न्यायपालिका जो न्याय प्रदान करती है और कानून की देखरेख करती है कि कानून का शासन देश में बना रहे। तो आज के इस video में हम न्यायपालिका को ही पूरी तरह कवर करेंगे। तो क्या है ये न्यायपालिका, तो अब इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। यहाँ पर सरकार का, यहाँ पे मैंने तीन अंग बताए हैं, तो कंफ्यूज मत होना। कई बार हम लोग बस सरकार का मतलब प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट से ही समझ लेते हैं, वो अलग है और यहाँ पे ये थोड़ा सा अलग है। देश में शासन की जब हम बात करते हैं तो शासन के ये तीन अंग होते हैं। हम बस न्यायपालिका की बात कर रहे हैं, यहाँ तक आपको सारी बातें समझ में आ गई हैं, नहीं भी आई तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं न्यायपालिका की। अब देखो दोस्तों, जो न्यायपालिका है, जो judiciary है, वो उसकी प्रमुख भूमिका यह है कि वह कानून के शासन की रक्षा करे और कानून की सर्वोच्चता को सुनिश्चित करे। मतलब जो judiciary होती है, जो न्यायपालिका होती है, उसका प्रमुख काम यही होता है देश में कानून के शासन को बनाए रखना। मतलब ऐसा कोई भी कानून जो गैर कानूनी है, मतलब ऐसा कोई भी चीज़, ऐसा कोई भी नियम जो गैर कानूनी है, उसको रद्द किया जाता है न्यायपालिका के द्वारा। ठीक है, कानून का शासन बना रहना चाहिए, रक्षा हो कानून के शासन की, इस यही प्रयास होता है न्यायपालिका का। इसके साथ ही कानून सर्वोच्च होना चाहिए। ठीक है, कानून से ऊपर कोई नहीं, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, सबके लिए कानून बराबर हो। यही सिस्टम बनाए रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है न्यायपालिका। इसके साथ ही भारतीय संविधान, भारतीय संविधान ने एकीकृत न्याय व्यवस्था की स्थापना की है, जिसके शीर्ष स्थान पर उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट व उसके अधीन उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट है। एक उच्च न्यायालय के अधीन अधीनस्थ न्यायालयों की श्रेणियाँ श्रेणियाँ हैं जो इस प्रकार हैं: जिला न्यायालय एवं अन्य अधीनस्थ न्यायालय। अब दोस्तों अगर हम भारत की बात करें तो भारत में ना जो न्याय प्रणाली है वो कुछ इस प्रकार है, वो एकीकृत न्याय प्रणाली स्थापित की गई है। बात को समझिए, देखो भारत में एकीकृत न्याय प्रणाली है, जिसे हम यहाँ पे देखो एकीकृत में क्या होता है, एकीकृत में जो सर्वोच्च स्थान है वो सुप्रीम कोर्ट का है। मतलब भारत की जो न्याय व्यवस्था है वो कुछ इस प्रकार से है, एक ट्रायंगल की शेप में है। जो नीचे नीचे का अगर हम देखें तो यहाँ पर छोटी अदालतें हैं, उसके बाद हाई कोर्ट आता है और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट आता है। कहने का मतलब यह है कि जो ये सुप्रीम कोर्ट है, सारे कोर्ट इसके अंडर में हैं, ये सब एक हैं।
अब अमेरिका का अगर मैं कंपैरिजन करके बताऊँ तो आप समझ पाओगे। देखो अमेरिका में क्या होता है कि जो यूएस में अगर हम बात करें तो अमेरिका में जो अलग अलग स्टेट हैं, वहाँ पर जो जितने भी हाई कोर्ट हैं या जितने भी कोर्ट हैं, जितनी भी अदालत हैं, वो अदालतें अलग तरह से न्याय पर प्रदान करती हैं, अलग कानूनों के आधार पर न्याय प्रदान करती है। और जो वहाँ का संघीय न्यायालय है, यानी कि जो वहाँ का पूरा का पूरा आप नॉर्मली सुप्रीम कोर्ट कह सकते हैं, वो अलग कानूनों के हिसाब से न्याय देता है, क्योंकि राज्य का वहाँ पर कानून अलग है और केंद्र सरकार का कानून अलग है। और साथ में ही हमारा सुप्रीम कोर्ट जितना ज़्यादा शक्तिशाली है, वहाँ पर वो उनका संघीय फेडरल कोर्ट इतना शक्तिशाली नहीं है, क्योंकि वहाँ पर राज्यों के कोर्ट जो हैं उनके पास अलग ज़्यादा शक्तियाँ प्राप्त हैं और जो उनका पूरे देश का जो कोर्ट है उसको अलग तरह से अलग तरीके की शक्तियाँ प्राप्त हैं। मतलब कुल मिलाकर मैं कहूँ तो वहाँ अगर जो सुप्रीम कोर्ट है उसके लिए इतना आसान नहीं है कि वो हाई कोर्ट के निर्णय को मतलब गलत साबित कर दे या अलग तरीके से उससे कोई मुकदमा छीन ले। भारत में ऐसा नहीं है। भारत में जो प्रणाली है वो एकीकृत है। यहाँ पर राज्य में जो हाई कोर्ट है वो भी उसी कानूनों के हिसाब से चलते हैं जिस कानून के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट चल रहा है। और साथ में ही सुप्रीम कोर्ट जब चाहे तब कोई भी मुकदमा उन, उनसे कह सकता है कि हमें सौंप दो। तो यही है एकीकृत प्रणाली। अभी आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगी। कहने का मतलब यही है कि भारत में जितने भी कोर्ट हैं वो सभी एक जैसा व्यवहार फॉलो करते हैं। यहाँ पर आपको ये बात समझ में आ गई होगी, जिसमें सबसे ऊपर हमारा सुप्रीम कोर्ट है, उसके बाद हाई कोर्ट आता है, उसके बाद जो जिला अदालत होती हैं वो आता है, और ज़िले के बाद भी कुछ और भी छोटे कोर्ट होते हैं तो वो आते हैं। यहाँ तक ठीक है। एकल, ये जो एकल प्रणाली है, ये जो एकीकृत न्याय व्यवस्था मैंने अभी आपको बताई जिसमें सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर है, वो हमने कहाँ से लिया? तो वो हमने भारत सरकार अधिनियम 1935 से ग्रहण किया। एक्चुअली अंग्रेजों ने ही ये वाली जो व्यवस्था है भारत के लिए 1935 में बनाई थी, जिसे सही से लागू नहीं किया गया था, लेकिन आज़ादी के बाद भारत ने अपने संविधान में इस व्यवस्था को लागू किया। भारत के इस उच्चतम उच्चतम मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट, तो भारत के उच्चतम न्यायालय का उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को किया गया। यह भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत लागू संघीय न्यायालय का उत्तराधिकारी था। हालाँकि उच्चतम न्यायालय का न्याय क्षेत्र पूर्ववर्ती न्यायालय से ज़्यादा व्यापक है। उच्चतम न्यायालय ने ब्रिटेन के प्रिवी काउंसिल का स्थान ग्रहण किया था, जो अब तक अपील का सर्वोच्च न्यायालय था। यहाँ पर दोस्तों हमें बात को समझना है, जैसे कि अभी मैं बात करता हूँ अंग्रेजों के टाइम की, हमें बात करनी पड़ेगी। जब भारत में अंग्रेजों का शासन था तो उस समय भारत में कोर्ट की कैसे व्यवस्था थी, क्या न्याय व्यवस्था उस समय लागू थी। देखो उस समय भारत के कुछ स्टेट बनाए गए थे जिन्हें नॉर्मली प्रेसिडेंसीज का कह दिया जाता था, और एक केंद्र सरकार थी। मतलब एक देश में केंद्र सरकार थी और देश को कई सारे प्रेसिडेंसी प्रेसिडेंसीज वगैरह में, प्रांत वगैरह में बांटा गया था। अब ऐसे में क्या था, जो अलग-अलग प्रांत थे, जैसे कि बम्बई का प्रांत हो गया, मद्रास का प्रांत हो गया, बंगाल का अलग अपना प्रांत था, मतलब ये जो अलग-अलग राज्य थे, स्टेट कह लो जिन्हें नॉर्मली, तो उनका अपना एक अलग कोर्ट था, साथ में एक संघीय अदालत हुआ करती थी अंग्रेजों के टाइम पर। संघीय अदालत का मतलब ये था कि अगर दो राज्यों में आपस में कोई झगड़ा हो जाए, कोई लड़ाई हो जाए, या केंद्र सरकार और किसी राज्य के बीच में कोई लड़ाई हो जाए, तो संघीय अदालत उस, उस पर फैसला सुनाएगी। आपको बात समझ में आ गई? जब अंग्रेजों का भारत में शासन था तो उस समय भारत में जो केंद्र, जो सबसे बड़ा जो कोर्ट था भारत में, वो संघीय अदालत था, ठीक है, संघीय न्यायालय था। अब ये संघीय न्यायालय क्या करता था, अगर केंद्र सरकार जो भारत की सेंट्रल गवर्नमेंट उस समय जो अंग्रेजों की थी और जो अलग-अलग जो प्रांतों में जो गवर्नर शासन करते थे उस समय, उनके बीच कोई लड़ाई हो जाए, कोई संघर्ष हो जाए किसी बात को लेकर, कोई विवाद हो जाए, तो ये संघीय न्यायालय देखता था, ठीक है। वायसराय के बीच, गवर्नर के बीच कुछ बात बहस हो जाए तो संघीय न्यायालय इस पर फैसला सुनाता था, और दो राज्यों में आपस में कुछ हो जाए तब भी संघीय न्यायालय फैसला सुनाता था। लेकिन ये इसका बस अधिकार यहीं तक था मुख्य रूप से। अब अगर किसी व्यक्ति को कोई मुकदमा वगैरह से संबंधित कोई मतलब, मतलब कोई पर्सनल किसी का मुकदमा है या कोई अपील, कोई कोर्ट में कोई मतलब आ रहा है जा रहा है हाई कोर्ट वगैरह में, तो वो संघीय न्यायालय में अपील नहीं कर सकता था। जो सर्वोच्च न्यायालय था अपील करने का, वो ब्रिटेन का प्रीवी काउंसिल था। मतलब बात को समझिए यहाँ पर, जैसे कि आ, उस समय भी जब अंग्रेज़ थे तो कई सारे छोटी अदालतें हुआ करती थी, कई सारे कोर्ट वगैरह थे। अब वहाँ पर अगर किसी व्यक्ति का मुकदमा चल रहा होता था तो वो हाई कोर्ट तक अपील करता था, ठीक है, जैसे कि बॉम्बे हाई कोर्ट हो गया, ठीक है, कलकत्ता हाई कोर्ट वगैरह हो गया, तो यहाँ पर वो अपील करता था। अब ये बिल्कुल भारत में यहीं तक सीमित थी न्याय व्यवस्था, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को इससे आगे भी जाना था अपील करने किसी कोर्ट में, तो उस समय ब्रिटेन का प्रीवी काउंसिल ही था जहां पर अंतिम अपील कर सकता था कोई व्यक्ति या कोई केस अंतिम रूप से यहां पर आ सकता था। बात को आप समझ रहे होंगे, जो संघीय अदालत थी वो मुख्य रूप से राज्यों के बीच विवाद को सॉल्व कर रही थी उस समय, और जो ब्रिटेन का प्रीवी काउंसिल था वो सर्वोच्च अदालत थी जो अंतिम अपील ग्रहण करती थी। हाई कोर्ट के बाद जो अंतिम अपील थी, जो मतलब मुख्य रूप से आप लास्ट कह लो, जहां पर आप फिर दोबारा अपील नहीं कर सकते किसी मुकदमे में, तो वो ब्रिटेन का प्रीवी काउंसिल था। अब जब भारत का सुप्रीम कोर्ट बना तो भारत की सुप्रीम कोर्ट ने इन, इन, इन दोनों का ही स्थान ग्रहण कर लिया। मतलब ये कि भारत राज, भारत का सुप्रीम कोर्ट राज्यों के बीच विवाद को भी सॉल्व करता है और भारत का सुप्रीम कोर्ट एक अंतिम अपील वाला सुप्रीम कोर्ट है। मतलब आप अगर आप लास्ट में सुप्रीम कोर्ट के पास चले गए तो उसके बाद आप कहीं नहीं जा सकते। सुप्रीम कोर्ट फिर आपको जो फैसला सुनाएगा वो आपको मानना पड़ेगा, या उसका फैसला अब अंतिम होगा, उसके बाद आप दोबारा कहीं अपील नहीं कर सकते। जैसे कि मान लो अगर किसी व्यक्ति को मृत्युदंड दे दिया जाता है हाई कोर्ट के द्वारा, तो वो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट के आगे नहीं जा सकते आप अपील करने।
तो यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा पेचीदा कॉन्सेप्ट है। हालाँकि अब आप समझ गए होंगे, सिंपल सी बात है कि भारत में जब सुप्रीम कोर्ट वगैरह नहीं थे तो उस समय संघीय अदालत भारत में हुआ करती थी और एक ब्रिटेन का प्रीवी काउंसिल था जो कि भारत में नहीं ब्रिटेन में था। तो जो अपील सबसे ज़्यादा, मतलब अगर हमें लास्ट अपील करनी होती थी तो हम ब्रिटेन के प्रीवी काउंसिल में करते थे। लेकिन जब भारत का सुप्रीम कोर्ट बनकर तैयार हुआ, उसका उद्घाटन हो गया, जब वो शुरू हो गया अट्ठाईस जनवरी को 1950 को, तो भारत का संविधान सुप्रीम कोर्ट संघीय अदालत जो पहले थी और जो ब्रिटेन का प्रिवी काउंसिल था उसका स्थान इसने ग्रहण कर लिया। ये सारी बातें अभी आगे समझ में आ जाएगा आपको। इसके साथ ही दोस्तों अगर मैं बात करूं तो भारत का संविधान, भारत के संविधान के भाग पाँच में अनुच्छेद एक सौ चौबीस से लेकर एक सौ सैंतालीस तक, एक सौ सैंतालीस तक उच्चतम न्यायालय के गठन, स्वतंत्रता, न्याय क्षेत्र, शक्तियां, प्रक्रिया आदि का उल्लेख है। संसद भी उनके विनियमन के लिए अधिकृत है। देखिए दोस्तों, देखो जो भारत का सुप्रीम कोर्ट है उसके बारे में जितनी भी बातें हैं, उसके काम के बारे में, उसकी स्वतंत्रता के बारे में, उसकी शक्तियों के बारे में जितनी भी बातें हैं वो संविधान के भाग पाँच में लिखी हुई हैं, अनुच्छेद 124 से लेकर एक सौ सैंतालीस तक। इसके साथ ही कुछ प्रक्रिया से संबंधित नियम संसद के द्वारा भी समय के अनुसार बनाए जा सकते हैं। ठीक है, संसद भी बना सकती है, पार्लियामेंट भी बना सकती है। अब यहाँ पे बात को समझते हैं कि भाई हम सुप्रीम कोर्ट को पढ़ क्यों रहे हैं। देखो टॉपिक है न्यायपालिका, टॉपिक है न्यायपालिका, और न्यायपालिका भारत में कैसी है? भारत में एकीकृत न्यायपालिका है जिसमें सर्वोच्च स्थान सुप्रीम कोर्ट का है, मतलब सारी जो अदालतें हैं वो सुप्रीम कोर्ट के अंडर में हैं। तो यहाँ पर हमें कोर्ट को ही समझना है। और वैसी बात जो न्यायपालिका है, देखो सिंपल सी बात है, अगर मैं कहूँ विधायिका, आप मुझे विधायिका दिखाओ, विधायिका कहाँ है भारत में, तो आप कहोगे सर संसद जो है ना वो वही तो है विधायिका, वही तो कानून बनाती है, तो संसद है वो। अब मैं कहूँ आपसे आप मुझे न्यायपालिका दिखाओ कि न्यायपालिका कहाँ है भारत में, तो न्यायपालिका कौन है? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जो लोअर कोर्ट हैं, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, यही तो है न्यायपालिका। तो इसीलिए हमें अलग-अलग कोर्ट को पढ़ना पड़ेगा कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्या है, उसकी शक्तियाँ क्या हैं, वो किस तरह से स्वतंत्र हैं। तो ये सारी बातें हमें समझनी पड़ेगी, ये सारी चीज़ें हमें न्यायपालिका के टॉपिक में समझना है। हमें हाई कोर्ट को भी पढ़ना है, लोअर कोर्ट को भी यहाँ पर हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले जो बड़ी चीज़ है न्यायपालिका में भारत की, सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट को ही पढ़ेंगे जो कि अंतिम है और यही असली न्यायपालिका ही है। असली क्या मतलब मुख्य रूप से सारी बातें हम इसी की समझेंगे। तो सबसे पहले हम सुप्रीम कोर्ट को ही पढ़ रहे हैं यहाँ पर। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों सुप्रीम कोर्ट यानी कि उच्चतम न्यायालय की संरचना और नियुक्ति की। देखो सिंपल सी बात है, समय के अकॉर्डिंग जो उच्चतम न्यायालय है उसमें न्यायाधीशों की संख्या में बदलाव हुआ है, बढ़ोतरी हुई है स्पेशली, ठीक है, बढ़ोतरी होती गई है। तो आज की अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट में चौंतीस न्यायाधीश हैं टोटल। 2019 तक की अगर हम बात करें तो 2019 तक में कुछ बदलाव करने के बाद चौंतीस न्यायाधीश नियुक्त हो सकते हैं उच्चतम न्यायालय में, ठीक है, जिसमें से एक मुख्य न्यायाधीश हैं और तैंतीस अन्य न्यायाधीश हैं। तो वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो भारतीय जो उच्चतम न्यायालय है उसकी जो उसमें जो न्यायाधीशों की संख्या है वो टोटल चौंतीस है और इसमें इन चौंतीसों में से एक मुख्य न्यायाधीश है जिसे नॉर्मली सी जे आई कहते हैं। ठीक है, सी जे आई इन्हें हम कहते हैं। अगर आपको याद है तो प्लीज़ एक बार नाम comment में ज़रूर बताएँ। सभी लोग नाम बताएँ, भले ही आपको दिख जाए नाम, लेकिन फिर भी आपको लिखना है। तो एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं जिन्हें हम सी जे आई कहते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और तैंतीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको हल्की सी बात समझ में आई। अगर हम बात करें न्यायाधीशों की नियुक्ति की, तो न्यायाधीशों की नियुक्ति की अगर हम बात करें तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। सिंपल सी बात है, जो न्यायाधीश है ना, जो जजेस वगैरह होते हैं न्यायालयों में, अदालत में, हाई कोर्ट सॉरी सुप्रीम कोर्ट के, उसकी जो नियुक्ति है, उनका जो अपॉइंटमेंट है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। बिल्कुल सिंपल है, लेकिन ये सिंपल नहीं है क्योंकि राष्ट्रपति के लिए ये आसान नहीं है। अभी तो हमें बहुत सिंपल सी बात लगी कि राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है, लेकिन बात को समझो, राष्ट्रपति कैसे इनकी नियुक्ति करता है। देखो, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सलाह के बाद करता है। जो सीजेआई है, मान लो सीजेआई का जो पद है वो खाली है, अब राष्ट्रपति को इस पद पर एक व्यक्ति को चूज करना है, तो क्या राष्ट्रपति पूरी तरह स्वतंत्र है? नहीं। देखो, राष्ट्रपति जब सीजेआई की नियुक्ति करता है, अपॉइंटमेंट करता है इनको, इनके पद पर, तो वो जो अन्य न्यायाधीश हैं, यानी कि जो उच्चतम न्यायालय के जो अन्य न्यायाधीश हैं, उनसे सलाह लेता है, उनसे थोड़ा सा बातचीत करता है। साथ में जो हाई कोर्ट हैं, हाई कोर्ट के जो प्रमुख जो न्यायाधीश हैं, उनसे भी वो सलाह करता है। तो इतना सब कुछ करने के बाद जब उन लोगों की सलाह, जब एक सहमति बन जाती है, उसके बाद ही वो सीजेआई की नियुक्ति करता है। इतना आसान नहीं है राष्ट्रपति के लिए। तो सीजेआई आप समझ गए, जब सीजेआई की नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति तो ऐसी करेगा, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट के अन्य जो जजेस हैं, जो दूसरे जो जजेस हैं सीजेआई के अलावा जो तैंतीस जजेस हैं, अगर उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है तो वो कैसे करेगा? ठीक है, सदस्य संख्या वो संसद के द्वारा बढ़ाई जाती रहती है। आज तैंतीस हैं अन्य सदस्य सीजे मतलब सुप्रीम कोर्ट की, कल कुछ और भी हो सकता है। तो जो अन्य सदस्य हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा कैसे की जाती है? मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति में मुख्य न्यायाधीश का परामर्श आवश्यक है। यहाँ पर जो बातें हैं वो सामान्य बातें अभी हम और भी डिटेल में इन्हें कवर करेंगे, लेकिन यहाँ पे बात को समझो, जो अन्य न्यायाधीश है ना, उनकी भी नियुक्ति राष्ट्रपति ऐसे ही करता है, अलग-अलग जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं उनसे बातचीत करके, लेकिन जो मुख्य न्यायाधीश है उसका परामर्श राष्ट्रपति के लिए आवश्यक हो जाता है। अब अगर वो अलग-अलग जो अन्य न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनकी नियुक्ति जब करता है तो इसमें सीजेआई का जो सीजेआई का जो मतलब परामर्श है वो लेना आवश्यक हो जाता है।
तो I hope यहाँ तक आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, नहीं भी आई तो आ जाएगी, don't worry, सब कुछ आएगा, बहुत ईजी है ये, कुछ हार्ड नहीं है। अब यहाँ पे एक थोड़ा सा ब्रेक लूँगा मैं 20 सेकंड का, थोड़ा सा बातें बताऊँगा आपको। देखो दोस्तों, यहाँ पर हम जितनी भी बातें कर रहे हैं वो थोड़ी सी डिटेल हो रही है, ठीक है। डिटेल का मतलब हम अपना हंड्रेड परसेंट पढ़ रहे हैं। हंड्रेड परसेंट का मतलब है एक कॉलेज स्टूडेंट को जितना पढ़ना है उतना हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, इसीलिए वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो रही है। अब यूट्यूब पर क्या है, कंपटीशन है। यूट्यूब पर क्या है, कंपटीशन। और कंपटीशन क्या करता है, वीडियो को कितना छोटा बनाया जाए, लोग इस पर फोकस कर रहे हैं। हालांकि स्टार्टिंग में वो चैनल को सब्सक्राइब करो वगैरह बोलते हैं, बहुत कुछ बोलते हैं, वीडियो को थोड़ा लेंथी करते हैं, लेकिन फिर भी वो वीडियो छोटी करने की कोशिश करते हैं ताकि बच्चे अट्रैक्ट हों और उनकी वीडियो देखें। लेकिन यहाँ पे बात को समझिए, आपका टॉपिक कॉलेज लेवल का है, आपको ग्रेजुएट होना है, तो ऐसे में आपको सारी बातें पता होनी चाहिए ना। तो आप अगर डिटेल वीडियो भी देख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि आप डिटेल वीडियो और अच्छे से देखिए, क्योंकि सारी बातें आपको यहाँ पर पढ़ाई जा रही हैं। तो मैंने बस ये इसीलिए कहा, हो सकता है बहुत बच्चे सोच रहे हो वीडियो काफ़ी बड़ी है, बोरिंग हो सकती है। बोरिंग वगैरह कुछ नहीं होगा, आपको सारी बातें जहाँ पर जानने को मिलेंगी, इससे अच्छी बात क्या है आपके लिए। I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे। तो चलिए अब वापस से टॉपिक पर आते हैं। तो यहाँ तक हमने बात कर ली नियुक्ति के बारे में, लेकिन दोस्तों आपको पता है ये जो नियुक्ति है न्यायाधीशों की, इसको लेकर बहुत ज़्यादा डिबेट है। अभी भी जो हमारे कानून मंत्री वगैरह हैं उनके द्वारा जो बहुत ज़्यादा डिबेट होती रहती है न्यायाधीशों की नियुक्ति को लेकर। वो चाहते हैं अलग तरह की व्यवस्था की जाए। वो लोग सरकार का कहना है कि बहुत सारे जो पद हैं वो अभी भी खाली हैं कॉलेजियम व्यवस्था के कारण। मतलब अपॉइंट जो जजेस की अपॉइंटमेंट है, जो जजों की नियुक्ति है, इसको लेकर विवाद अभी तक बना हुआ है, ठीक है। लंबे समय से चल रहा है, थोड़ा काफ़ी दस काफ़ी सालों से इस बात को लेकर, तो अभी भी बना हुआ है विवाद। लेकिन ये काफ़ी लंबे समय से है, जजों की नियुक्ति का जो विवाद है वो काफ़ी लंबे समय से है। तो इसको समझ लेते हैं आखिर क्या विवाद है, क्या चीज़ें कैसी हैं। अब हम इसको काफ़ी डिटेल में यहाँ पर कवर करने जा रहे हैं। देखो, अब यहाँ पर अभी मैंने आपको बताया कि जो राष्ट्रपति है उसके द्वारा न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाएगी, लेकिन जब राष्ट्रपति न्यायाधीशों की नियुक्ति करेगा तो साथ में वो सलाह भी लेगा, अलग-अलग जो न्यायाधीश हैं उनसे वो सलाह लेगा, उनसे वो परामर्श लेगा। अब इस परामर्श को लेकर ही दिक्कत पैदा हो जाती है। जैसे कि मैं कहूँ कि भाई मुझे सलाह दो, तो सलाह देने का मतलब क्या है? नॉर्मली अगर आप बता, आप बताओ कि मैंने आपसे कोई सलाह ली तो क्या मैं आपकी बात मानूंगा? फिफ्टी फिफ्टी है, मेरा मेरा मन करेगा तो मैं आपकी बात को मानूंगा। हो सकता है कि अगर मुझे लगे कि नहीं आपने मुझे गलत सलाह सलाह दी है, गलत एडवाइस दी है, तो हो सकता है मैं ना मानूं। तो ज़मीनी स्तर पर अगर हम देखें तो सलाह का मतलब तो यही होता है कि आप बात को मान भी सकते हैं और बात को नहीं भी मान सकते। लेकिन यहाँ पे बात आती है संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन की। तो कॉन्स्टिट्यूशन में तो सलाह और परामर्श लिखा है, लेकिन एक्चुअल में इसकी इसका मतलब क्या है, इसे इसकी व्याख्या करना आवश्यक हो जाता है। अब इसी को लेकर डिबेट हो गई बहुत बड़ी कि ये जो परामर्श है क्या वो परामर्श मानना राष्ट्रपति के लिए आवश्यक है या राष्ट्रपति उसको इग्नोर भी कर सकता है। अब इसी बात को लेकर काफ़ी बड़ा डिबेट हो गया, क्योंकि यहाँ पे बात संविधान की आ रही है, तो यहाँ पे संविधान में हमें अच्छे से बताना पड़ता है कि सलाह का यहाँ पर मतलब क्या है। अब यहाँ पर देखो इसी चीज़ को लेकर डिबेट हो गई। अब डिबेट क्या है, अब सुप्रीम कोर्ट में मामला सामने आया, पहला न्यायाधीश मामला सामने आया उन्नीस सौ बयासी। अब मैं इसमें डिबेट वगैरह चली, जिसके बाद निष्कर्ष ये आया कि जो परामर्श शब्द लिखा गया था ना संविधान में कि राष्ट्रपति न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय परामर्श मतलब लेगा अन्य न्यायाधीशों से, तो इसका मतलब सहमति नहीं है, ऐसा इन्होंने कहा। प्रथम न्यायाधीश मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि परामर्श का मतलब सहमति नहीं है। सहमति का मतलब ये हुआ कि अगर राष्ट्रपति चाहे तो वो न्यायाधीशों की, न्यायाधीशों का जो विचार है उसको इग्नोर भी कर सकता है या उनके विचारों को नज़रअंदाज भी कर सकता है और अपना, अपने अकॉर्डिंग नियुक्ति कर सकता है। ठीक है, मतलब जो ये जो परामर्श है इसका अर्थ एक तरह से आ, बस सलाह लेनी है ताकि राष्ट्रपति सही लोग इंसान की नियुक्ति करे, इतना दबाव नहीं है राष्ट्रपति के लिए, राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी नहीं है। यहाँ पर पहले उन्नीस सौ बयासी में ये कहा गया, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में उन्नीस सौ तिरानवे में दूसरा न्यायाधीश मामला सामने आया, सेकंड जज मतलब केस सामने आया। अब इसमें क्या हुआ उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो परामर्श शब्द है ना उसका मतलब सहमति है, कि राष्ट्रपति को अन्य न्यायाधीशों या जो भी न्यायाधीश हैं उनकी सहमति माननी पड़ेगी, उनकी बात को, उनका, उनके परामर्श को मानना पड़ेगा। मतलब अगर राष्ट्रपति एक्स वाई जेड नाम के किसी व्यक्ति को प्रेसिडेंट इस अगर राष्ट्रपति एक्स वाई जेड नाम के किसी व्यक्ति को जज नियुक्त कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट का जज हो या हाई कोर्ट का जज, अभी हाई कोर्ट की बात करेंगे, लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट के, के जज की अगर नियुक्ति कर रहा है तो जो अन्य न्यायाधीश हैं जिनसे उसने परामर्श लिया वो सहमत होने चाहिए। ऐसा नहीं कि वो लोग सहमत नहीं और राष्ट्रपति ने उसकी नियुक्ति कर दी। मतलब ये जो परामर्श है, परामर्श का अर्थ है सहमति, उनका परामर्श सह और उनकी सहमति होनी चाहिए, तभी राष्ट्रपति किसी न्यायाधीश की नियुक्ति कर सकता है सुप्रीम कोर्ट के। अब इसमें कुछ और बातें भी शामिल हैं, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह राष्ट्रपति को मानना बाध्यकारी होगी। मतलब सुप्रीम स्पेशली जो सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश है सी जे आई, इसकी सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी होगी। इसका अगर कोई इसने कुछ सलाह दी है तो राष्ट्रपति को मानना पड़ेगा।
जज की नियुक्ति के दौरान। इसके साथ ही लेकिन मुख्य न्यायाधीश यह सलाह अपने दो वरिष्ठतम सहयोगियों से विचार विमर्श करने के बाद देगा। अब यहाँ पे ये थोड़ी सी अच्छी चीज़ की गई, यहाँ पे कहा गया, देखो सिंपल सी बात है, उन्नीस सौ तिरानवे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो राष्ट्रपति है वो सहम, उनकी सहमति मानेगा किसकी, सीजेआई की। सीजेआई जो सलाह देगा राष्ट्रपति को, वो उसकी सहमति राष्ट्रपति के लिए मानना बाध्यकारी है। ज़्यादा राष्ट्रपति के लिए बहुत ज़्यादा मानना बाध्यकारी है कि सीजेआई जो सलाह दे रहा है या सीजीआई सीजेआई ने जो कुछ कहा है नियुक्ति से संबंधित, उस बात को माना जाए राष्ट्रपति के द्वारा, ये राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी होगा। लेकिन सीजेआई सलाह तभी दे सकता है, जो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश है वो सलाह तभी देगा जब वो अपने दो जो वरिष्ठतम, जो उसके कुछ बड़ी एज के जो कुछ उसके सहयोगी हैं सुप्रीम कोर्ट के, उससे पहले विचार विमर्श करेगा और उसके बाद राष्ट्रपति को सलाह देगा। ठीक है, अकेले से अपना विचार नहीं रख देगा तुरंत, पहले दो लोगों से ये सहयोगियों से अपन, अपने विचार विमर्श करेगा, उसके बाद राष्ट्रपति को कहेगा कि इस व्यक्ति की नियुक्ति आप राष्ट्र, इस व्यक्ति की नियुक्ति आप सुप्रीम कोर्ट के अन्य जज के रूप में कर दो। अब इसके बाद एक और न्यायाधीश मामला आता है सामने, सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट में फिर फिर जाता है एक मुकदमा, फिर बातचीत होती है नियुक्ति को लेकर, बहस होती है। इसी तरह एक तीसरा न्यायाधीश मामला सामने आता है उन्नीस सौ अट्ठानवे में। न्यायालय ने मत दिया कि परामर्श प्रक्रिया को मुख्य न्यायाधीश द्वारा बहुसंख्यक न्यायाधीशों की विचार प्रक्रिया के तहत माना जाए। मतलब ये कि अब अगर जो न्यायाधीश हैं वो जो सलाह वगैरह, जो एक मुख्य न्यायाधीश था और वो दो अन्य न्यायाधीशों से जो सलाह लेता था, अब इसकी संख्या को बढ़ाया जाए, एक बहुसंख्यक न्यायाधीशों की विचार प्रक्रिया के द्वारा नियुक्ति की जाए। जैसे कि जो सीजेआई था, अब उसे जो मुख्य न्यायाधीश था सुप्रीम कोर्ट का, अब उसे चार वरिष्ठतम न्यायाधीशों से सलाह लेनी करनी पड़ेगी और इसमें से अगर दो का मत भी पक्ष में नहीं है तो वह नियुक्ति के लिए सिफारिश नहीं भेज सकता। सिंपल सी बात को समझिए, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश है सीजेआई, वो चाहता है कि राहुल नाम का एक व्यक्ति या रवि नाम का एक व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट का अन्य जज बन जाए या सुप्रीम कोर्ट का जज बन जाए। अब ये सलाह कैसे देगा? तो ये पहले क्या करेगा, चार वरिष्ठता, आप सुप्रीम कोर्ट में चार लोग देखेगा जो वरिष्ठता में जो सबसे ज़्यादा बड़ी एज के हो सकता है वो इससे बड़े हों लेकिन इस मुश्किल है, इससे बड़े ना भी हों लेकिन फिर भी सुप्रीम कोर्ट में सबसे एज में बड़े व्यक्ति हों, एक्सपीरियंस हो उनके पास, तो उनसे सलाह लेगा। अब सलाह में अगर तीन लोग इसके पक्ष में रहते हैं कि हाँ भाई हाँ राहुल को नियुक्त करवा दो, राहुल ठीक है, राहुल काफ़ी ज्ञानी व्यक्ति भी है तो इसे नियुक्त करा दो न्याय न्यायपालिका में, मतलब सुप्रीम कोर्ट में, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन लोग भी इसका साथ देते हैं तो राहुल की नियुक्ति राष्ट्रपति को करनी ही पड़ेगी। ये कहेगा राष्ट्रपति से कि ये लो भाई राहुल की नियुक्ति आप कर दो, हमारे साथ तीन जज हैं। लेकिन अगर दो जज भी सेम सहमत नहीं है सीजेआई से, तो सीजेआई राष्ट्रपति को राहुल का नाम नहीं दे सकता कि आप राहुल की नियुक्ति करें। तो बात को आप यहाँ पे आपको बात समझ में आ गई होगी, ये विवाद था, तीन बड़े मामले थे। लेकिन एक और मामला सामने आता है, फोर्थ जजेस केस भी आता है। अब इसमें क्या होता है, बात को समझें।
नॉर्मली दोस्तों ये जो व्यवस्था मैंने अभी आपको समझाया ना, इसे ही कॉलेजियम व्यवस्था भी कहते हैं। कॉलेजियम व्यवस्था सिंपल है, ठीक है। अब दिक्कत बस यही हो रही है कि लेंथ ही बहुत ज़्यादा है, ये टॉपिक जो है वो लेंथ ही बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ बोलकर, ताकि आप लोगों के दिमाग में बैठ जाए सारी चीज़ें। और अगर आप लोगों को बोरिंग नहीं लग रहा होगा तो वही मेरी असली सफलता है। अब व्यवस्था चल रही थी, जैसे कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो मामला आया उसी के अकॉर्डिंग जो अलग अलग सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे उनकी नियुक्तियां हो रही थी, कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन अब आगे क्या होता है, 2014 में सरकार को लगता है कि जो व्यवस्था है जिसके द्वारा सुप्रीम कोर्ट के जजेस की नियुक्तियां हो रही हैं, ये व्यवस्था बहुत ही ज़्यादा बेकार है। इसी के कारण मतलब सरकार हमेशा ऐसे कहती है कि जो स्पेशली अभी जो सरकार है वर्तमान समय में, उसका यही कहना है कि सरकार जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें बहुत सारे जो सुप्रीम कोर्ट हो गया या जो भारत में जो न्यायपालिका है उसके अंदर बहुत सारे जो मुकदमे हैं वो पेंडिंग हैं। पेंडिंग मतलब अभी तक उन पर सुनवाई नहीं की जा रही और उसका एक कारण है कॉलेजियम व्यवस्था। तो इसका criticism सरकार के द्वारा किया गया है। अब इसी को दूर करने के लिए सरकार ने एक संशोधन कर दिया। सरकार को लग रहा था कि देश में बहुत सारे मुकदमे क्या है पेंडिंग है, मुकदमे हल नहीं हो रहे, जजेस की संख्या कम है। संख्या का मतलब बहुत सारे पद आज भी खाली हैं। हमें लगता है कि चौंतीस जज हैं पूरे सुप्रीम कोर्ट में, तो हमें बहुत ज़्यादा लग रहे हैं, लेकिन अगर हम पूरे हाई कोर्ट वगैरह सबको मिला लें, फिर जिस हिसाब से जनता है, जिस हिसाब से पॉपुलेशन वगैरह है, उस हिसाब से जजेस की संख्या देखें तो बहुत सारे जज की संख्या कम है और बहुत सारी पोस्ट खाली हैं। बात को समझिए, बहुत सारी जो तो फ्रेंड्स कहने का मतलब यही है कि सरकार के द्वारा कई सारे आर्गूमेंट्स दिए गए हैं कि जो कॉलेजियम प्रणाली है वो सही नहीं है, बहुत सारे केसेस जो हैं वो पेंडिंग हैं, कई सारे जजेस के जो पद हैं वो खाली हैं कॉलेजियम व्यवस्था के कारण। तो कई सारे आर्ग्यूमेंट सरकार के द्वारा दिए गए और इसी के चलते सरकार के द्वारा निन्यानवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2014 पारित किया गया तथा न्यायिक नियुक्ति आयोग अधिनियम 2014 ने सर, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए बने कॉलेजियम प्रणाली को एक नए निकाय राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग national judicial appointment commission NJAC से प्रतिस्थापित कर दिया। तो यहाँ पे बात को समझिए, अब सरकार ने क्या किया, 2014 में ना एक संवैधानिक संशोधन कर दिया संसद के अंतर्गत कि अब अगर न्याय जो जो कॉलेजियम व्यवस्था है इसके स्थान पर अब उच्चतम न्यायालय या जो हाई कोर्ट है उनकी जो जजेस हैं उनकी जो नियुक्ति है वो एक आयोग के द्वारा की जाएगी जिसका नाम था राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। इसमें उन्होंने सदस्यों की बात की कि अलग-अलग मेंबर इसके सदस्य होंगे, सरकार के दो व्यक्ति इसके सदस्य होंगे, तो कई सारी चीज़ें थी इसके अंदर, इसे भी आपको डिटेल में नहीं समझना। मतलब यही है कि सरकार ने 2014 में कॉलेजियम प्रणाली को पूरी तरह खत्म करने का प्रयास किया और यही कहा सरकार ने कि एक नए निकाय के द्वारा जजेस की नियुक्ति की जाएगी जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी, सरकार का यही कहना था।
अब इसी इसी के चलते 2015 में एक और केस आता है, चौथा न्यायाधीश मामला सामने आता है, जिसके अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने निन्यानवे संवैधानिक संशोधन को असंवैधानिक घोषित कर दिया। मतलब ये कि सरकार ने यहाँ पर जो कुछ भी किया, सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये इलीगल है, ये असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो वर्तमान समय में भी यही व्यवस्था लागू है जो यहाँ पे उन्नीस सौ अट्ठानवे में मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर हमने बात कर ली जो नियुक्तियाँ की जाती हैं न्यायाधीशों की, इसकी हमने बात कर ली कि किस तरह से नियुक्तियाँ की जाती हैं और आखिर क्या डिबेट है, क्या इसको लेकर क्या डिबेट थी, इसको भी हमने काफ़ी अच्छे से कवर कर लिया। बहुत इंपॉर्टेंट था, अगर कोई बच्चा यूपीएससी वगैरह कर रहा है तो बहुत ज़्यादा पढ़ा दिया मैंने, आपके लिए इतना इनफ होगा। इनफ का मतलब यह है कि अगर कोई यूपीएससी एस्पिरेंट वगैरह है तो उसको इतना पढ़ना था और मैंने आपको पढ़ाया है यहाँ तक नियुक्ति से संबंधित। तो कुछ भी अगर आप पढ़ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है आपके लिए। हालाँकि न्यायपालिका का टॉपिक पूरा कवर करना ही पूरी तरह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो पूरा देखें। अब हम बात करते हैं मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति से संबंधित कुछ बातें करते हैं कि मुख्य न्यायाधीश, सिर्फ अगर मुख्य न्यायाधीश की बात की जाए कि एक सीजीआई की नियुक्ति से संबंधित क्या बातें हैं, तो इसको आप थोड़ा सा समझें। तो सीजीआई की नियुक्ति कैसे होती है, नॉर्मली मैंने आपको बता ही दिया था कि अलग-अलग जो हा-, हाई कोर्ट वगैरह हैं वहाँ के अदालत, अदालतों के जो न्यायाधीश हैं उन, उनसे परामर्श किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, और जो सुप्रीम कोर्ट के अन्य जजेस हैं उनसे परामर्श करता है राष्ट्रपति, फिर जाके सीजीआई की नियुक्ति करता है। लेकिन यहाँ पे बात को थोड़ा सा समझें, 1950 से 1973 तक व्यवहार में यह था कि उच्चतम न्यायालय में वरिष्ठतम न्यायाधीश को बतौर मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाएगा। सिंपल सी बात है दोस्तों, आप किसको सीजीआई नियुक्त करोगे? अलग से किसी व्यक्ति को उठा के थोड़ा ना लाओगे। जो सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस हैं उन्हीं में से तो एक मुख्य जजेस आप नियुक्त करोगे, क्योंकि जो जजेस सुप्रीम कोर्ट में पहले से काम कर रहे हैं उनके पास ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस है, तो आप उन्हीं में से तो एक, एक व्यक्ति को सीजीआई मुख्य न्यायाधीश चुनोगे। तो यही होता है नॉर्मली। और इसमें भी पहले क्या होता था, 1950 से लेकर 1973 की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट में जो सबसे ज़्यादा एज का व्यक्ति था, वरिष्ठतम जो न्यायाधीश था, उसी को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाता था। ये परंपरा के तौर पर चल रहा था। लेकिन इस व्यवस्था का 1973 में तब हनन हुआ जब ए एन रॉय को, आपको याद होगा आपातकाल का टाइम जब इंदिरा गांधी थी, तो ए एन रॉय को तीन वरिष्ठतम न्यायाधीशों से ऊपर भारत का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर दिया गया। दोबारा 1977 में एम यू बेग को वरिष्ठतम व्यक्ति के ऊपर बतौर मुख्य न्यायाधीश बना दिया गया। तो इस तरह ये जो परंपरा थी वरिष्ठतम न्यायाधीशों को नियुक्त करने की, यहाँ पर वो टूट जाती है। तो ये हल्की सी बातें आपको समझनी थी। अब सरकार का ये जो डिसीजन था, स्वतंत्रता थी कि वो वरिष्ठतम को नियुक्त करे या कम आयु को नियुक्त, व्यक्ति को नियुक्त करे, अब इस सरकार के इस निर्णय की स्वतंत्रता को उच्चतम न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने दूसरे न्यायाधीश मामले में, अभी मैंने आप बात की थी ना, जो सेकंड जज केस था उसमें उन्नीस सौ तिरानवे में इस स्वतंत्रता को कम कर दिया। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी कि जो उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट है उसके वरिष्ठतम न्यायाधीश को ही भारत का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाना चाहिए। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कहा जो भाई जो वरिष्ठतम व्यक्ति है ना उसे ही आप न्यायाधीश नियुक्त करो। सरकार की स्वतंत्रता को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कम कर दिया काफ़ी। दोस्तों अब हम बात करते हैं आखिर क्या अर्हताएं हैं, क्या शपथ और क्या वेतन है, इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। देखो मुख्य रूप से अगर हम बात करें योग्यता की कि आखिर एक व्यक्ति को अगर किसी सुप्रीम अगर सुप्रीम कोर्ट का कोई जज बनना है किसी व्यक्ति को तो उसमें क्या योग्यता होनी चाहिए। तो सिंपल सी बात है, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए। अगर वो पाकिस्तान का नागरिक है, अगर कोई दूसरे देश का नागरिक है तो वो सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं बन सकता, ठीक है। और इसके साथ ही उसे किसी उच्च न्यायालय का कम से कम पाँच साल के लिए न्यायाधीश होना चाहिए। इसके साथ ही देखो नागरिक तो है, ठीक है, लेकिन नागरिक के अलावा कुछ और शर्तें हैं, जैसे कि आप या उस व्यक्ति को जिसको सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है तो उसको किसी हाई कोर्ट का कम से कम पाँच साल के लिए जज होना चाहिए। मतलब अगर कोई हाई कोर्ट का व्यक्ति है जो पाँच सालों तक जज रहा है तो उसे नियुक्त किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन इसके साथ ही अगर ये वाली शर्त पूरी नहीं हो रही तो इसके अलावा यहाँ पे या लिखा है ना, तो उसे उच्च न्यायालय या विभिन्न न्यायालयों में मिलाकर दस वर्ष तक वकील, या अगर कोई व्यक्ति मान लो भारत का नागरिक है और दस सालों तक वो वकालत भी कर चुका है, हाई कोर्ट में वो दस सालों तक वकील रह चुका है, तब भी उसे भी सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया जा सकता है। या फिर राष्ट्रपति के मत में, ये यहाँ पे देखो राष्ट्रपति की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है कि राष्ट्रपति के मत में सम्मानित न्यायवादी होना चाहिए, तो उसकी योग्यता यही है। अगर राष्ट्रपति के को के मतलब मतलब उसमें है कि हाँ जो एक्स वाई जेड जो भी व्यक्ति है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा न्यायविद है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ज्ञान रखता है न्याय से संबंधित, तो वो भी योग्य माना जाएगा। उसको नियुक्त नहीं कर देगा तुरंत, उसको योग्य माना जाएगा। अभी योग्यता की बात हो रही है। यहाँ पर स्पष्ट है कि संविधान में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु का उल्लेख है नहीं। देखो हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो भारत में, यहाँ पर कोई लिमिटेशन नहीं है। अगर कोई 25 साल का व्यक्ति है उसे भी आप सुप्रीम कोर्ट का जज बना सकते हो, हाई कोर्ट का जज बना सकते हो। यहाँ पे कोई प्रावधान या कोई कानून नहीं बताया गया है न्यूनतम आयु को लेकर। लेकिन सिंपल सी बात है, किसी यंग व्यक्ति को कैसे बना सकते हैं सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज, क्योंकि यहाँ पर एक्सपीरियंस की आवश्यकता है। उच्चतम न्यायालय के लिए नियुक्त न्यायाधीश को अपना कार्यकाल संभालने से पहले राष्ट्रपति या इस कार्य के लिए उसके द्वारा नियुक्त व्यक्ति के सामने निम्नलिखित शपथ लेनी होती है। अब शपथ क्या लेनी है इसको पढ़ना आवश्यक नहीं है, लेकिन सिंपल सी बात है, राष्ट्रपति के सामने उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश शपथ लेता है। अगर राष्ट्रपति खाली नहीं है तो राष्ट्रपति किसी व्यक्ति को भेज देता है कि इस व्यक्ति के सामने उच्चतम न्यायालय का जो न्यायाधीश है वो शपथ लेगा। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। अब बात करें थोड़ी आगे तो वेतन की बात करते हैं। वेतन, पैसे कितने मिलते हैं? पैसे बहुत ज़्यादा मिलते हैं, काफ़ी अच्छी सैलरी। हालांकि दो तीन सालों से बढ़ी नहीं सैलरी, जब मैं ट्वेल्थ में था तब भी इतनी सैलरी थी और आज भी इतनी सैलरी है।
देखो दोस्तों, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन, भत्ते, विशेषाधिकार, अवकाश एवं पेंशन निर्धारण समय समय पर संसद द्वारा किया जाता है। वित्तीय आपातकाल के दौरान इनको कम किया जा सकता है। सिंपल सी बात है, अगर इमरजेंसी है, मान लो कोई इंटरनल इमरजेंसी लागू कर दी गई, आंतरिक आपातकाल चल रहा है देश में, तो आप सुप्रीम कोर्ट के जजेस के वेतन को काट नहीं सकते, उनके वेतन को कम नहीं कर सकते। हाँ, जो सरकारी अधिकारी हैं आप उनके वेतन को कम कर सकते हो, लेकिन जज के वेतन को आप काट नहीं सकते। इसके साथ ही अगर कोई बाहरी आक्रमण हो गया, उस समय भी कोई इमरजेंसी आपातकाल लगा है भारत में, तब भी आप जज के वेतन को नहीं काट सकते। लेकिन हाँ, कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आ गया है, वित्तीय आपातकाल चल रहा है, तो उस दौरान हम वेतन कम कर सकते हैं, थोड़ा सा जो सैलरी है उसको काट सकते हैं या उसको कुछ समय के लिए हम कम कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के। लेकिन काफ़ी अच्छी सैलरी वगैरह मिलती है, भत्ते मिलते हैं, कई सारे विशेषाधिकार हैं इन लोगों के पास, अवकाश इनको मिलता है, पेंशन मिलती है, पेंशन की व्यवस्था है, और संसद के द्वारा समय समय पर जो भी बातें हैं वो निर्धारित कर दी जाती हैं। जैसे कि संसद संसद को लगता है कि महंगाई बढ़ गई है, वेतन को बढ़-, बढ़ोतरी होनी चाहिए, तो संसद के द्वारा वेतन में बढ़ोतरी की जाती है, जैसे कि 2018 में की गई थी। 2018 में मुख्य न्यायाधीश का जो वेतन था, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश थे सीजेआई, उनका 1 लाख से बढ़ाकर वेतन 2,80,000 कर दिया गया, कर दिया गया। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर आप देखो कि एक बार में ही इकट्ठे काफ़ी बड़ा अमाउंट बढ़ाया गया, 2,80,000 कर दिया गया था वेतन। हालांकि अभी कई मतलब इसको भी हुए 2018 से आज 4 साल से भी ज़्यादा होने वाला है, मतलब वही 5 साल के आसपास, तो काफ़ी अभी भी सैलरी इतनी ही है। तो 2018 में ये बढ़ाई गई थी। इसके साथ ही जो अन्य न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो सीजीआई के अलावा जो अन्य न्यायाधीश हैं, उनका जो वेतन है वर्तमान समय में वो 2.5 लाख है। आपको यहाँ पे बात समझ में आ गई, जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी जो सैलरी है वो 2,80,000 है, जो अन्य न्यायाधीश हैं उनकी जो सैलरी 2,50,000 है। हाई कोर्ट में भी कुछ ऐसा ही है, मैं अभी समझा देता हूँ, हाई कोर्ट का भी आगे पढ़ेंगे। हाई कोर्ट में क्या है, जो हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश है उनकी जो सैलरी है वो इतनी है 2,50,000, और हाई कोर्ट में जो अन्य न्यायाधीश होते हैं उनकी सैलरी 2,25,000 होती है। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना बस। इसके अलावा इन्हें अन्य भत्ते मिलते कई तरह के, जैसे सिंपल सी बात है, अगर कहीं आना जाना है तो उससे संबंधित पैसे मिलते हैं, कोई भी अलग कोई खर्चा है उससे संबंधित पैसे मिलते हैं। मतलब ये है कि सैलरी अलग साइड में होती है, बाकी इनकी लाइफ से संबंधित जितनी भी घटनाएं हैं उसके लिए इन्हें इनका इनकी इन्हें सुविधा दी जाती है, इन्हें निःशुल्क आवास दिया जाता है, अन्य सुविधाएं दी जाती हैं जैसे कि चिकित्सा से संबंधित, कार से संबंधित, टेलीफोन आदि से संबंधित सेवाएं यहाँ पर दी जाती हैं। सिंपल सी बात है भाई, सीजीआई है, सुप्रीम कोर्ट का कोई न्यायाधीश है, तो उसकी रेपुटेशन को दिखाने के लिए भी इतना तो होना लाजमी है, इतना होना भी चाहिए।
सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश एवं अन्य न्यायाधीश की पेंशन उनके अंतिम माह के वेतन का पचास प्रतिशत होती है। तो यहाँ पर जो पुरानी पेंशन है वही स्कीम लागू है यहाँ पर। जैसे कि क्या है कि अगर किसी न्यायाधीश की जो सैलरी है वो दो लाख पचास हज़ार है, जब वो रिटायर हुआ तब उसकी सैलरी दो लाख पचास हज़ार है, तो जब वो रिटायर हो जाएगा तो उसके बाद उसको एक लाख पच्चीस हज़ार यानी कि आधी सैलरी पेंशन के रूप में मिलेगी। तो यहाँ पे ये बातें हैं। अब बात करते हैं कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के, के जजेस का कार्यकाल कितना होता है, कितने सालों तक ये काम कर सकते हैं जज के रूप में और कब इनको हटाया जा सकता है इनके पद से। तो यहाँ पे बात को समझिए, न्यायाधीशों यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के का कार्यकाल संविधान में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल तय नहीं किया गया है। हालाँकि इस संबंध में निम्नलिखित तीन उपबंध हैं। अब देखो, कुछ संविधान में कुछ नहीं लिखा, लेकिन फिर भी तीन प्रावधान हैं। क्या हैं देखो, जो न्यायाधीश है वो पैंसठ वर्ष की आयु तक पद पर बना रह सकता है। उसके मामले में किसी पर प्रश्न के उठने पर संसद द्वारा स्थापित संस्था इसका निर्धारण करेगी। देखो सिंपल सी बात है, पैंसठ वर्ष तक वो अपने पद पर आराम से बना रह सकता है, ठीक है। उसके मामले में किसी अगर कोई प्रश्न उठता है तो उसके ऊपर संसद विचार करेगी, संसद कुछ नियम भी बना सकती है। वह राष्ट्रपति को लिखित त्यागपत्र दे सकता है। इसके साथ ही दोस्तों, अगर सुप्रीम कोर्ट का कोई न्यायाधीश हटना चाहता है तो वो खुद त्यागपत्र दे दे तो वो अपने समय से पहले भी हट सकता है। इसके साथ ही संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा उसे पद से हटाया जा सकता है। संसद राष्ट्रपति को कह दे कि देखो भाई, ये जो ये जो जज है इसको आप पद से हटा दो, तो हटा देगा राष्ट्रपति। लेकिन एक पूरी प्रक्रिया होती है संसद के द्वारा जब हटाने की जो प्रक्रिया है वो एक लंबी प्रक्रिया होती है, उसके बाद ही राष्ट्रपति उसे पद से हटाता है जज को। अब प्रक्रिया क्या है इसको समझ लो। न्यायाधीशों को हटाना। राष्ट्रपति के आदेश द्वारा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति ऐसा तभी कर सकता है जब इस प्रकार हटाए जाने हेतु संसद द्वारा उसी सत्र में ऐसा संबोधन किया गया हो। इस आदेश को संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत का समर्थन प्राप्त होना चाहिए। उसे हटाने का आधार उसका दुर्व्यवहार या सिद्ध कदाचार होना चाहिए। सिंपल सी बात है, देखो संसद जब एक प्रस्ताव पारित करके राष्ट्रपति को कहती है कि आप इस न्यायाधीश को हटा दो उसके पद से, तभी राष्ट्रपति उस न्यायाधीश को हटा सकता है या तुरंत उसको हटा देगा अगर संसद ऐसा अनुमोदन कर देती है राष्ट्रपति से तब। अब बात को एक बार फिर समझो, देखो संसद में पहले जो देखो संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, तो दोनों ही सदनों में एक प्रस्ताव पारित किया जाता है, एक लंबी प्रक्रिया चलती है, एक विशेष बहुमत के आधार पर प्रस्ताव पारित होता है जिसमें सदन में जितने भी सदस्य उपस्थित हैं उनका आधे से ज़्यादा बहुमत चाहिए, समर्थन चाहिए उस प्रस्ताव के लिए, और दो तिहाई का बहुमत भी साथ में चाहिए होता है। तो विशेष बहुमत पारित होता है दोनों ही सदनों में। उसके बाद राष्ट्रपति को संसद के द्वारा कहा जाता है कि राष्ट्रपति इस जज को उसके पद से हटा दे, तब राष्ट्रपति उसको हटा देता है। लेकिन यहाँ पे एक बात और ध्यान दो, जो जज को हटाने का जो भी कारण है वो दो ही कारण हो सकते हैं, एक होता है दुर्व्यवहार और एक होता है सिद्ध कदाचार। देखो ठीक है, अगर कोई सिद्ध ऐसा कोई कैरेक्टर सामने आ जाता है, ऐसा कोई व्यवहार सामने आ जा, आ, आ जाता है जो कि साफ तौर पर बताता है कि राष्ट्रपति ने बेकार व्यवहार किया है, जो कि सॉरी जज ने कोई बेकार व्यवहार किया है जो उसे नहीं करना चाहिए था, तो उसके आधार पर ही उसे हटाया जा सकता है उसके पद से। अब क्या-क्या होता है यहाँ पे देखिए, न्यायाधीश जांच अधिनियम 1968 उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने से संबंधित महाभियोग की प्रक्रिया का उपबंध करता है। इस तरह आप कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जज पर महाभियोग लगाकर उसे उसके पद से हटाया जा सकता है। कैसे? देखो, निष्कासन प्रस्ताव 100 सदस्यों या 50 सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर करने के बाद अध्यक्ष या सभापति को दिया जाता है। सिंपल सी बात है, अगर किसी जज को आपको हटाना है, अगर लोकसभा से स्टार्टिंग हो रही है जज को हटाने के प्रस्ताव की, तो 100 सदस्य, जो लोकसभा के 100 सदस्य जब समर्थन देंगे किसी प्रस्ताव को, निष्कासन प्रस्ताव को, तभी वो अध्यक्ष के पास जाएगा। जैसे कि मान लो मैं चाहता हूँ कि वर्तमान समय में एक्स वाई जेड करके एक न्यायाधीश है, उसे पद से हटा दिया जाए। मैं सांसद हूँ एक, और मैं लोकसभा में गया, मैंने एक प्रस्ताव रखा सामने और 100 एमपी के सिग्नेचर भी ले लिए उस प्रस्ताव के ऊपर, तो अब क्या होगी, अब प्रक्रिया आगे बढ़ जाएगी। 100 एमपी के अगर मैं प्रस्ताव पर साइन नहीं ले पाऊँगा तो मतलब प्रक्रिया वहीं पर रुक जाएगी और आगे नहीं बढ़ेगी, वहीं पर रुक जाएगी प्रक्रिया। और अगर मैं 100 सदस्यों के हस्ताक्षर ले लेता हूं तो प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और फिर लोकसभा में पारित किया जाएगा, लोकसभा पारित कर देगी तो राज्यसभा पारित करेगी, ऐसे चलता है सिस्टम। राज्यसभा से स्टार्टिंग करूंगा तो बस 50 सदस्यों का अगर समर्थन मिल जाए मुझे तो प्रक्रिया शुरू हो जाएगी निष्कासन की, उसे पद से हटाने की। तो बहुत ही कठिन प्रक्रिया है किसी न्यायाधीश को पद से हटाने की। अध्यक्ष या सभापति, अब देखो, अब एक प्रस्ताव पारित हुआ और अब उस प्रस्ताव को, मतलब पारित नहीं हुआ अभी एक प्रस्ताव, जब 100 सदस्यों ने एक हस्ताक्षर कर दिए, लोकसभा के 100 सदस्यों ने किसी प्रस्ताव पर हस्ताक्षर कर दिए नॉर्मली, कि अब शुरुआत हो जाती है हटाने की। अब ऐसे में क्या होता है, अध्यक्ष के पास वो प्रस्ताव आता है। अब अध्यक्ष जो स्पीकर होता है लोकसभा का या जो सभापति है राज्यसभा का, वो चाहे तो इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेगा या तो उसे वो अस्वीकार कर देगा। अगर स्वीकार कर लेगा तो अगर स्वीकार कर लेगा प्रस्ताव को तो अध्यक्ष या सभापति इसको, इसकी जांच के लिए 3 सदस्यीय समिति को गठित कर, गठित किया जाएगा। सिंपल सी बात है, जब प्रस्ताव पारित किया जाता है, नॉर्मल, ये नॉर्मली प्रस्ताव है जिसमें बस कहा जाता है कि हम जो जज है उससे के कार्यों से संतुष्ट नहीं है, वो सही से कार्य नहीं कर रहा या कदाचार या दुर्व्यवहार है उसका कुछ, तो उसे पद से हटाया जाना चाहिए। अब ये जो पत्र है, ये जो प्रस्ताव है छोटा सा, वो अध्यक्ष के हाथ में आता है। अब अध्यक्ष चाहे तो मना कर दे, भाई ये जो आपका, आप लोग कर रहे हो गलत है पूरी तरह, ये सही नहीं है, लग नहीं रहा ऐसा कुछ भी, तो फालतू की प्रक्रिया है जो कि आगे चल के रद्द हो जाएगी। तो अध्यक्ष चाहे तो मना कर दे, और प्रक्रिया को वहीं पर रोक सकता है। लेकिन फिर भी अगर अध्यक्ष ने स्वीकार कर लिया उसको तो प्रक्रिया आगे बढ़ती है। अब क्या होगा, अब एक समिति बनाई जाएगी, वो जाँच करेगी कि आखिर किस तरह से जो जज है उसका क्या कैरेक्टर रहा है, कहाँ पे उसने गलती की है, कहाँ पे उसने कुछ भ्रष्टाचार किया है, सब कुछ वो चेक करेगी, क्या चीज़ सही है क्या नहीं, क्या वाकई में उसे हटाया जाना चाहिए, क्या वाकई में वो बहुत ज़्यादा सही है उसे हटाया नहीं जाना चाहिए। तो समिति जाँच करती है, उसमें तीन सदस्य होते हैं। अब कौन-कौन से सदस्य होते हैं, तो यहाँ पे देखो समिति में शामिल होना चाहिए तीन सदस्य होते हैं। मुख्य न्यायाधीश हो, होगा, सीजीआई होता है। अगर सीजीआई खुद ही मान लो सीजीआई के ऊपर ही कोई मुकदमा चल रहा है न्याय संसद में, तो उच्चतम न्यायालय का कोई न्यायाधीश भी हो सकता है। किसी न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश हो सकता है, कोई कोई हाई कोर्ट है, कोई हाई कोर्ट है तो उसका मुख्य न्यायाधीश हो सकता है। कोई प्रतिष्ठित, कोई बहुत ही ज़्यादा जाना माना, कोई जाना माना कोई ज़्यादा न्यायवादी व्यक्ति है, उसको भी शामिल कर सकते हैं। तो तीन व्यक्ति होते हैं। यदि समिति न्यायाधीश को दुर्व्यवहार का दोषी या असक्षम पाती है तो सदन इस प्रस्ताव पर विचार कर सकता है। ठीक है, अगर समिति को लगता है जो भी चीज़ें, तो समिति वो रखती है सामने पटल पर सामने, और फिर उसके बाद सदन विचार करता है। अब सदन के ऊपर है सारी चीज़ें। ठीक है, विशेष बहुमत से दोनों सदनों में प्रस्ताव पारित किए, पारित कर इसे राष्ट्रपति को भेजा जाता है। और अगर दोनों ही सदन, दोनों ही लोकसभा और राज्यसभा, दोनों ही सदन बहुमत से, विशेष बहुमत से, दो तिहाई के विशेष बहुमत से पारित कर देते हैं प्रस्ताव को, तो वो प्रस्ताव राष्ट्रपति को भेज दिया जाता है और राष्ट्रपति उस, उस व्यक्ति को हटा देता है। ठीक है, उस अंत में राष्ट्रपति न्यायाधीश को हटाने का आदेश जारी करता है और इससे राष्ट्र न्यायाधीश राष्ट्र न्यायाधीश अपने पद से हट जाता है। हालाँकि उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश पर अब तक महाभियोग नहीं लगाया गया। सिंपल सी बहुत अच्छी बात है भारत के लिए कि अभी तक इस प्रक्रिया का कोई यूज़ नहीं हुआ, अभी तक किसी भी महा किसी भी न्यायाधीश के ऊपर महाअभियोग नहीं लगाया गया और किसी भी न्यायाधीश को ऐसी प्रक्रिया के तहत उसके पद से हटाया नहीं गया। हालाँकि एक बार कोशिश की गई थी जिसे कांग्रेस ने मतदान नहीं किया था, जिसके कारण वो प्रक्रिया वहीं पर रुक गई थी, लेकिन फिर भी अभी तक किसी भी न्यायाधीश को ऐसी इस तरीके से हटाया नहीं गया है। तो दोस्तों I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ज़्यादा सिंपल बातें हैं, बस वही है कि लेंथ ही बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, बट आप लोगों को तो अच्छा है, आप लोगों को बस सुनना है, समझिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ पर आपको। ठीक है, अब हम बात करते हैं उच्चतम न्यायालय का क्षेत्र अधिकार की। क्षेत्र अधिकार आखिर शक्तियाँ क्या होती हैं। ठीक है, यहाँ पे क्षेत्र अधिकार का मतलब समझ लो क्या कार्य हैं, क्या शक्तियाँ हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है, जल्दी से बताता हूँ इसे, ये क्या है।
काफ़ी बड़े क्षेत्राधिकार होते हैं। भारत का उच्चतम न्यायालय विश्व के सर्वाधिक शक्तिशाली अदालतों में से एक है, लेकिन वह संविधान द्वारा तय की गई सीमा के अंदर ही काम करता है। उच्चतम न्यायालय के कार्य और उत्तरदायित्व संविधान में दिए गए हैं। संविधान में उच्चतम न्यायालय की व्यापक शक्तियों एवं क्षेत्राधिकार को भी उल्लिखित किया गया है। अमेरिकी उच्चतम न्यायालय की तरह यहाँ न केवल संघीय न्यायालय है, यह न केवल संघीय न्यायालय है, बल्कि जो ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स की तरह अपील का अंतिम न्यायालय है। उच्चतम न्यायालय संविधान और भारत के नागरिकों के अधिकारों की व्याख्या करता है और संरक्षक भी है संविधान का। उच्चतम न्यायालय की शक्ति और न्याय क्षेत्रों को निम्नलिखित रूप में हम वर्गीकृत कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो मैं रीडिंग कर रहा हूँ वो आपकी रीडिंग करता हूँ ताकि आपके माइंड में कुछ बातें पहले सेव हो जाए। अब यहाँ पे बात को समझिए। भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी शक्तियाँ बहुत ज़्यादा व्यापक है, उसके कार्य बहुत ज़्यादा व्यापक है। अमेरिका की मैं बात करूँ तो अमेरिका में जो सबसे बड़ा जो कोर्ट है वहाँ का, उसमें आप अपील नहीं कर सकते नॉर्मली। अपील हो सकती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन नॉर्मली हम ज़्यादा अपील वहाँ पर कर नहीं सकते आम नागरिक। वहाँ पर जो कोर्ट है वो फेडरल कोर्ट है, वो ज़्यादातर वो मुकदमे चुनता है, वो मुकदमे हल करता है जो दो राज्यों के बीच संघर्ष का होता है। और ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन में ज़्यादातर मुद्दे वो आते हैं, ब्रिटेन के जो सबसे बड़ा जो कोर्ट है ब्रिटेन में हाउस ऑफ लॉर्ड्स का, उसमें वो वाले मुद्दे आते हैं जो अंतिम अपील के होते हैं, मतलब अंतिम अपील की जा सकती है। लेकिन भारत का सुप्रीम कोर्ट कैसा है, यहाँ पर दोनों चीज़ें होती हैं। भारत का सुप्रीम कोर्ट राज्यों के बीच संघर्ष को भी हल करता है, साथ में नागरिकों से संबंधित बातें भी यहाँ पर वो हल करता है। अगर किसी नागरिक का के मौलिक अधिकार का कोई उल्लंघन करता है तब भी सुप्रीम कोर्ट इस पर फैसला देता है। इसके साथ ही भारतीय सुप्रीम कोर्ट का बहुत ज़्यादा महत्व है, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, जो भारतीय सर, स, मतलब न्याय अदालत है, जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट है, वो संविधान के द्वारा तय की गई सीमा के अंदर ही काम करता है। ठीक है, ऐसा नहीं कि वो आउट ऑफ लॉ चला जाए, आउट ऑफ लॉ नहीं जाता। साथ में ही संविधान का व्याख्या करता भी वही है, संरक्षक भी वही है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी हम इसे समझ लेते हैं निम्नलिखित रूप में। तो मूल क्षेत्राधिकार हैं कुछ, अपीलीय क्षेत्राधिकार हैं, सलाहकार से संबंधित कुछ क्षेत्राधिकार हैं भारतीय सुप्रीम कोर्ट के, न्यायिक समीक्षा से संबंधित कुछ शक्तियां हैं, अन्य शक्तियां हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब ये जो शक्तियां हैं तो इसे जो ये, ये जो क्षेत्राधिकार हैं इसे थोड़ा डिटेल में हमें समझना है। तो अब क्या है इन्हें समझते हैं। तो पहले बात करते हैं मूल क्षेत्राधिकार की। अब ये क्या है इसे समझो। संविधान के अनुच्छेद 131 में उच्चतम न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकारों का वर्णन किया गया है। मूल अधिकार क्षेत्र का अर्थ है कुछ ऐसे मुकदमों मुकदमे जिनकी सुनवाई सीधी सर्वोच्च न्यायालय ही कर सकता है। ऐसे मुकदमों को पहले निचली अदालतों में सुनवाई की जरूरत नहीं होती। मूल क्षेत्राधिकार का मतलब क्या है? मूल क्षेत्राधिकार का मतलब है ऐसे मुकदमे जिनके सीधी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा की जा सकती है। आपको छोटी अदालत में जाने की ज़रूरत नहीं है या कोई मुकदमा छोटी अदालत में जाने की ज़रूरत नहीं होती जिसको वो मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट का मूल क्षेत्राधिकार में बहुत सारे मुकदमे हैं, तो मूल क्षेत्राधिकार में वही मुकदमे हैं जो सीधे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सुने जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट में चलते हैं डायरेक्ट। तो ऐसे मुकदमों को पहले निचली अदालतों में सुनवाई की ज़रूरत नहीं होती। सर्वोच्च न्यायालय का एक संघीय न्यायालय के रूप में प्रथमतः मौलिक क्षेत्राधिकार है। उच्चतम न्यायालय भारत के संघीय न्यायालय ढांचे के विभिन्न इकाइयों के बीच किसी विवाद पर संघीय न्यायालय की तरह निर्णय देता है। दूसरे शब्दों में, ऐसा कोई विवाद जो केंद्र व राज्य, केंद्र व एक या अधिक राज्यों के बीच हो, केंद्र और कोई राज्य या राज्यों का एक तरफ होना या एक या अधिक राज्यों का दूसरी तरफ होना, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच। सिंपल सी बात है, आ, मूल क्षेत्र अधिकार। तो भारतीय सुप्रीम कोर्ट के पास मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत कई सारे मुकदमे सीधे सुनवाई के लिए आते हैं। जैसे कि सबसे बड़ी चीज़ कि भारत का संविधान, भारत का उच्चतम न्यायालय एक संघीय अदालत के रूप में काम करते हुए जो अलग-अलग जो स्टेट हैं भारत में, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, पंजाब, हरियाणा, कर्नाटका, गोवा, ये जो अलग-अलग जो स्टेट हैं भारत की, इनके बीच में अगर कोई विवाद हो जाए, कोई जैसे कि कोई सिंपल सी बात है, कोई टेंशन क्रिएट हो जाती है, कोई संघर्ष होता है, तो उसका मुकदमा सुप्रीम कोर्ट सुन सकता है डायरेक्ट, उनको उसका हल कर सकता है। या फिर कई बार क्या होता है, एक तरफ होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और एक तरफ होती है स्टेट की गवर्नमेंट, जैसे कि वेस्ट बंगाल हो गया, आजकल हम देख रहे हैं कि वेस्ट बंगाल सेंट्रल से थोड़ा संघर्ष करता रहता है, तो कई सारे स्टेट हो सकते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट से संघर्ष कर रहे हैं, किसी बात को लेकर विवाद है इनके बीच में, कोई कानून को लेकर विवाद है, तो उसकी व्याख्या सुप्रीम कोर्ट करता है। तो इस तरह ये मूल क्षेत्र अधिकार है जो सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत है। इसके साथ ही दोस्तों, संविधान का अनुच्छेद 32 नागरिकों के संविधान के भाग 3 में परिकल्पित मौलिक अधिकार में से किसी भी बाध्य कारण हेतु सीधे सर्वोच्च न्यायालय जाने का अधिकार देता है। इसके साथ ही अगर अनुच्छेद 32 के तहत अगर किसी भी, हम देखो जो भी हमारे मौलिक अधिकार हैं, अगर उनका उल्लंघन होता है तो जो प्रत्येक नागरिक हैं वो अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं सीधे, और अदालत को भी, सुप्रीम कोर्ट को भी ये अधिकार प्राप्त है अनुच्छेद 32 के अंतर्गत कि वो डायरेक्ट सीधे सुनवाई कर सकती है आम नागरिकों की, आम नागरिकों के अधिकारों से संबंधित सीधे सुनवाई वो कर सकती है और कई सारी रिट जारी कर सकती है, अधिकार प्रेक्षा या प्रक्षेपण जैसे अलग-अलग जो प्रतिषेध जैसे अलग-अलग जो रिट हैं उनको जारी किया जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो यहाँ पर ये बात आपको समझ में आ गई। यहाँ पे अभी हमने बात कर ली मूल क्षेत्राधिकार की। तो मूल क्षेत्राधिकार में यही है कि दो राज्य, राज्यों के बीच में आपस में जो टेंशन है उसको वो सॉल्व करता है सुप्रीम कोर्ट, और साथ में ही नागरिक को, नागरिक सीधे जा सकते हैं सुनवाई के लिए। तो कुछ मुकदमे जो सीधे सुप्रीम कोर्ट में सुने जाते हैं वही आते हैं मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत। अब हम बात करते हैं अपीलीय क्षेत्राधिकार, ये क्या है? ये सिंपल सी बात है, अपील के जरिए जो मुकदमा सुना जाए सुप्रीम कोर्ट में, पहले हम हाई कोर्ट गए, ठीक है, फिर हम सुप्रीम कोर्ट चले गए, तो सुप्रीम कोर्ट में अब जो मुकदमा आया वो अपील के जरिए आया। हमने अपील की, भैया देखो हमारा जो मुकदमा है वो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए क्योंकि हमारा हाई कोर्ट, हम हाई कोर्ट से सहमत नहीं है, हाई कोर्ट ने जो कहा हम उससे सहमत नहीं है। तो ये अपील के जरिए जो मुकदमा आया सुप्रीम कोर्ट में, उसे हमने अपीलीय क्षेत्र अधिकार दिया कि सुप्रीम कोर्ट के पास अधिकार है कि वो अपील सुन सकता है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है, मैं बस इतना जो लेंथी नोट है वो बस इसीलिए ताकि आपको थोड़ा सा पढ़कर मैं बता दूं, ताकि आप लिख कर भी आ सकें। उच्चतम न्यायालय न केवल भारत के संघीय न्यायालय के उत्तराधिकारी की तरह है, बल्कि यह ब्रिटिश प्रिवी काउंसिल के स्थान पर स्थानांतरित है। मतलब सर्वोच्च अपील का सर्वोच्च जो कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट है, सबसे बड़ी अपील हम यहीं कर सकते हैं। संविधान का अनुच्छेद 132 उस स्थिति में किसी उच्च न्यायालय की नागरिक, आपराधिक या अन्य कार्यवाही में किसी न्यायालय के किसी निर्णय अथवा अंतिम आदेश से सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष अपील हेतु व्यवस्था देता है। अपील कर सकते हो आप, बस इतना आप यहाँ पर समझो। अनुच्छेद वगैरह अर्जेंट नहीं है, बिल्कुल आपको याद ही करना पड़े, याद होंगे भी नहीं तो ज़रूर नहीं कि आपको रटना ही है अनुच्छेद, तो ज़रूरी नहीं है अनुच्छेद आप रटो, याद कर लो तो अच्छी बात है, लेकिन ज़रूरी नहीं है बहुत। अपीलीय न्याय क्षेत्राधिकार को निम्नलिखित चार तरीकों से हम यहाँ पर बांट सकते हैं। देखो, पहला है संवैधानिक मामलों में अपील। अपील ना चार तरीके से की जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट में अगर हमें अपील करनी है अपने केस की, किसी भी तरह के का केस हो सकता है, तो उसकी हम चार तरीके से अपील कर सकते हैं। हालांकि कुछ केस ऐसे भी होते हैं जिसकी अपील नहीं की जा सकती, इसीलिए यहाँ पर चार तरीके हैं, क्योंकि कुछ केस होते हैं ऐसे जिसकी अब आप अपील नहीं कर सकते सुप्रीम कोर्ट में। तो यहाँ पे बात को समझो, पहला जो अपील का जो क्षेत्र है वो संवैधानिक तरीका है कि संवैधानिक मामलों में उच्चतम न्यायालय, देखो सिंपल सी बात है, संविधान में किसी भी चीज़ को लेकर अगर कोई डिबेट हो जाए, संविधान की व्याख्या से संबंधित कोई मुकदमा है, ऐसा कोई हाई कोर्ट ने, हाई कोर्ट के पास कोई ऐसा मुकदमा सामने आया जिसमें हाई कोर्ट को लग रहा है कि देखो ये जो मुकदमा है ना, इसमें संविधान का कोई अनुच्छेद गायब है। गायब का मतलब यहाँ पर कानून ना समझ में नहीं आ रहा आखिर संविधान में क्या बातें लिखी हैं। तो अब वो क्या कहेगा, वो सुप्रीम कोर्ट को कह देगा कि आप इसको देख लें एक बार, क्योंकि यहाँ पर एक विधि का पूरक प्रश्न निहित है। मतलब यहाँ पर जो संविधान है वो थोड़ा अस्पष्ट हो रहा है, समझ नहीं आ रहा संविधान के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें कैसा डिसीजन लेना चाहिए। तो संविधान से संबंधित कोई टेंशन है, कोई व्याख्या से संबंधित बात है, तो वो, वो अपील हम कर सकते हैं, उस केस की अपील हम सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हैं, या वो केस अपील के लिए होता है।
दीवानी नागरिक मामले में अपील, अब ये क्या है? दीवानी मामले सिंपल सी बात है, जो खून खराबे के नहीं होते उन्हें हम दीवानी मामले कहते हैं। दीवानी मामले के तहत उच्चतम न्यायालय में किसी भी मामले को लाया जा सकता है यदि उच्च न्यायालय प्रमाणित कर दे कि किसकी मामला सामान्य महत्व के पूरक प्रश्न पर आधारित है अथवा ऐसा प्रश्न है जिसका निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा दिया जाना, जाना चाहिए। ये भी यहाँ पे भी वही बात लागू हो रही है। अगर हाई कोर्ट को लगता है कि ये जो फलाना केस है इसमें सुप्रीम कोर्ट का अलग महत्व है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को डिसीज़न लेना चाहिए इस केस में, तब भी अपील की जा सकती है उसकी, या उसकी अपील हो सकती है। इसके साथ ही आपराधिक मामले में अपील, आपराधिक मामला क्या है ये साथ कुछ नहीं है यहाँ पर। आपराधिक मामले में भी अपील होती है, जैसे कि उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय की आपराधिक मामलों के फैसलों के खिलाफ सुनवाई करता है। यदि उच्च उच्च न्यायालय ने एक आरोपी एक आरोपी व्यक्ति के दोषामोचन के आदेश को पलट दिया और सजाए मौत दे दी हो, या फिर किसी अधीनस्थ न्यायालय से मामला लेकर आरोपी व्यक्ति को दोषी सिद्ध किया हो, उसे सजाए मौत दी हो, या यह प्रमाणित करे कि संबंधित मामला उच्चतम न्यायालय में ले जाने योग्य है, तो इस मामले में भी अपील की जा सकती है। सिंपल सी बात है, अगर किसी निचली अदालत ने किसी व्यक्ति को छोड़ दिया, ठीक है, और हाई कोर्ट ने उसी व्यक्ति को मौत की सज़ा सुना दी, तो यहाँ पे मामला मामला जो है वो गड़बड़ हो गया। अब सुप्रीम कोर्ट कहेगा भाई सोचने वाली बात है, एक व्यक्ति को एक छोटी जिला अदालत ने छोड़ दिया पूरी तरह, उसे सज़ा ही नहीं दी, और हाई कोर्ट ने उसे सजाए मौत दे दी, तो ये टेंशन वाला मामला है। मतलब यहाँ पे कुछ गड़बड़ है या कुछ एक बार हमें यहाँ पे जांच करनी पड़ेगी क्या चीज़ें कैसी हैं। तो ऐसे मामले भी सुप्रीम कोर्ट में सुने जाते हैं। भाई सजाए मौत एक बहुत बड़ा केस होता है, सबसे पहली पहली बात यही है। तो ऐसे मामले जाहिर तौर पर सुप्रीम कोर्ट में सुनने के लिए तैयार रहते हैं। अब पहले दोनों मामलों में उच्चतम न्यायालय में अपीली क्षेत्र अधिकार स्वरूप आता था, लेकिन यदि उच्च न्यायालय ने बंदीकरण के आदेश को पलट दिया, कर आरोपी दोषमुक्त करने का आदेश दिया, तो उच्चतम न्यायालय में अपील का कोई अधिकार नहीं है। मतलब जैसे यहाँ पे मैंने बताया ना कि अगर किसी व्यक्ति को दोष दोषमोचन से मतलब उसका मतलब जो भी स्वरूप था उसको जो उसको उसको जो सज़ा मिलनी थी उसको मौत सज़ा दे दी गई, या अधीनस्थ न्यायालय ने उस व्यक्ति को आरोपी आरोपी व्यक्ति को दोषी सिद्ध किया हो और उसे सजाए मौत दे दी हो, तो ये जो दो मामले हैं, पहला और दूसरा, अगर इनकी बात करें तो ये अधिकार स्वरूप है, हम जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन अगर तीसरे की बात करें तो तीसरे का मतलब यही है कि वो मामला सुना जाने योग्य है, लेकिन हम अधिकार स्वरूप नहीं जा सकते।
ठीक है, हमें मतलब ये है कि हम दावा नहीं कर सकते तीसरे वाले मामले में कि हम भाई सुप्रीम कोर्ट हमारा फैसला सुनेगा ही सुनेगा, हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं थोड़ी सी बहुत, बस। विशेष अनुमति द्वारा अपील, कई बार विशेष अनुमति द्वारा अपील भी की जाती है सुप्रीम कोर्ट में। मतलब यही है कि जब सुप्रीम कोर्ट कुछ स्पेशल अनुमति दे दे कि आप यहाँ पर अपील कीजिए सुप्रीम कोर्ट में, जो फलाना केस है हाई कोर्ट का, उसमें किसी व्यक्ति को कह दे कि आप सुप्रीम कोर्ट में अपील कीजिए, खुद ही एक अनुमति से दे दे, तो ये होता है नॉर्मली। तो यहाँ पे हमने अपीलीय क्षेत्र की बात कर ली, अपीलीय क्षेत्र अधिकार की। अब हम बात करते हैं सलाहकार क्षेत्र अधिकार। सलाह के मामले में भी कई सारी सलाह भी देता है, सलाह से संबंधित भी कई सारे अधिकार हैं, कई सारे कार्य हैं सुप्रीम कोर्ट के, तो इसको आप समझ लेते हैं। अब हम क्या बातें हैं यहाँ पर, कैसे हैं, तो इसको आप देखिए। संविधान का अनुच्छेद 143 में राष्ट्रपति को दो श्रेणियों के मामलों में उच्चतम न्यायालय से राय लेने का अधिकार प्राप्त है। राष्ट्रपति दो मामलों में सुप्रीम कोर्ट के जज से सलाह ले सकता है, जैसे कि सार्वजनिक महत्व का किसी मुद्दे पर विधिक प्रश्न उठने पर। अब कोई पब्लिक मतलब सार्वजनिक महत्व का कोई मामला है जिसमें कानूनी रूप से कुछ दिक्कतें सामने आ रही हैं, कोई प्रश्न है जो समझ नहीं आ रहा कानूनी रूप से, जिस पर कोई सही से विचार नहीं कर पा रहा, तो उससे संबंधित वो सलाह ले सकता है। इसके साथ ही किसी पूर्व संवैधानिक संधि, समझौते या कोई समझौता हुआ है प्रसंविदा आदि सं, आदि मामले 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 पर भी किसी विवाद से उत्पन्न होने पर भी वो सलाह ले सकता है। ठीक है, मान लो कोई पहले समझौता हुआ था या संवैधानिक कोई मुद्दा है तो उसके ऊपर भी सलाह ले सकता है राष्ट्रपति जज से, सुप्रीम कोर्ट के जज से। ठीक है, अब पहले यहाँ पे जो पहले मामले में जो उच्चतम न्यायालय है वो मत दे भी सकता है और देने से इनकार भी कर सकता है। जो पहला ये जो मामला है इसमें अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट का जज चाहे तो राष्ट्रपति को सलाह दे या नहीं दे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो दूसरा मामला है ना, इसमें सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए आवश्यक है कि वो सलाह दे राष्ट्रपति को, अपनी तरफ से सलाह दे सुप्रीम कोर्ट, और साथ में राष्ट्रपति के लिए ये आवश्यक नहीं कि राष्ट्रपति उसकी सलाह को मानेगा ही मानेगा। अब बात करते हैं अभिलेख का न्यायालय। ये बहुत बड़ी ताकत है सुप्रीम कोर्ट की, बहुत बड़ी खासियत भी है। अभिलेखों के न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय के पास दो शक्तियां हैं। ये क्या शक्तियां हैं इसको देखो। उच्चतम न्यायालय की कार्यवाही एवं उसके फैसले सार्वकालिक अभिलेख व साक्ष्य के रूप में रखे जाएंगे। इन अभिलेखों पर किसी अन्य अदालत में चल रहे मामले के दौरान प्रश्न नहीं उठाया जा सकता। इन्हें विधिक संदर्भों की तरह स्वीकार किया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि अभिलेख न्यायालय का अर्थ ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं ना, वो कानून के तौर पर स्वीकार किए जाएंगे, इन्हें संभाल कर रखा जाएगा। जैसे कि मान लो अगर हाई कोर्ट कोई मामला सुन रही है और हाई कोर्ट के पास सुप्रीम कोर्ट जैसा, पहले जैसे सुप्रीम कोर्ट में कोई मामला था उसके जैसा कोई केस हाई कोर्ट के पास आया, तो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की तरह फैसला सुनाएगा।
हाई कोर्ट याद करेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने लास्ट टाइम ऐसा अगर केस आया था सुप्रीम कोर्ट के पास तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा ऐसा डिसीजन दिया था, तो हम भी उसकी तरह डिसीजन देंगे। कोई पेचीदा मामला आ जाता है कई बार संविधान से संबंधित ना, बहुत सारे इशू क्रिएट हो जाते हैं, कई सारी व्याख्याएँ करनी पड़ती हैं, तो सुप्रीम कोर्ट की जो व्याख्याएँ हैं उसको कानून के तौर पर यूज़ करते हैं कई बार निर्णय देने में, नए नए केस सामने आ जाते हैं ना। तो ये अभिलेख का न्यायालय का अर्थ यही है। इसके साथ ही साथ में ये भी अभिलेख का न्यायालय में ये शक्ति है कि न्यायालय की अवमानना पर अगर कोई अपमान कर दे तो दंडित करने का अधिकार है न्यायालय को, अदालत उसे दंडित कर सकती है, सुप्रीम कोर्ट उसे दंड पनिशमेंट दे सकता है। इसमें छः वर्ष के लिए सामान्य जेल हो सकती है या दो हज़ार रुपये का जुर्माना लग सकता है या दोनों भी हो सकता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था दी कि दंड देने की यह शक्ति न केवल सुप्रीम कोर्ट यानी कि उच्चतम न्यायालय के पास है, बल्कि ऐसा ही अधिकार उच्च न्यायालय के पास भी है। अधीनस्थ जो छोटी अदालत हैं जैसे कि जिला अदालत हो गई और दूसरे अलग अलग जो अदालत है उनके पास भी हो, जो पंचायत है उनके पास भी है, जहाँ पे पंचायत होगा, ठीक है। अगर पंचायत में कोई न्याय से संबंधित बात हो रही है तो उसमें भी अगर कोई अपमान करता है तो उसको भी थोड़ा सा यहाँ पे दंड दे दिया जा सकता है, थोड़ा सा मतलब दो हज़ार रुपये का जुर्माना या छः साल तक की सज़ा भी दी जा सकती है। तो ये शक्ति न्यायालय को प्राप्त है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर लिखा है कुछ हल्का सा बस समझा देता हूँ, वीडियो लंबी हो रही है। देखो नहीं, कुछ यहाँ पे ये लिखा है जी पांचवी जो शक्ति है वो जी अभी इसे देख लेते हैं हम। तो न्यायिक समीक्षा की शक्ति है। सुप्रीम कोर्ट के पास एक न्यायिक समीक्षा की शक्ति है, वो क्या है इसको आप समझिए। न्यायिक समीक्षा का मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय में न्यायिक समीक्षा की शक्ति निहित है। इसके तहत वह केंद्र व राज्य दोनों स्तरों पर विधायी व कार्यकारी आदेशों को की संवैधानिकता की जांच की जाती है उसके द्वारा। इन्हें अधिकार अधिकार अतीत पाए जाने पर इन्हें गैर विधिक गैर संवैधानिक अवैध घोषित किया जा सकता है। तद, तदुपरांत इन्हें सरकार द्वारा लागू नहीं किया जा सकता। कहने का मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट सरकार के किसी फैसले की जांच कर सकता है। मान लो सरकार ने कोई कानून बना दिया, अब मान लो कोई व्यक्ति नहीं आया सुप्रीम कोर्ट के पास ये अपील करने की सरकार का ये कानून गलत है। अब सुप्रीम कोर्ट खुद भी अगर चाहे तो सरकार के कानून का रिव्यू कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। और अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि जो कानून है वो संविधान के अनुरूप नहीं है तो उसको वो रद्द कर सकता है। बात को समझिए, मतलब यहाँ पे खुद सुप्रीम कोर्ट देखेगा कि सरकार जो कानून बनाई है कहाँ तक वो संविधान का पालन कर रही है या नहीं। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले से पलट भी सकता है। कल को सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि जो हमने फैसला सुनाया था वो पुराना हो चुका है, समाज बदल गया है और आज हम इसमें बदलाव होना चाहिए, तो पहले के फैसले को वो गलत असंवैधानिक भी कह सकता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके साथ ही जो भारत का सुप्रीम कोर्ट है वो संविधान का व्याख्या करता है। संविधान में कुछ भी गड़बड़ लगे, कहीं पर भी ऐसा लगे कि कानून कुछ नहीं समझा रहा, कानून में कुछ दिक्कत है, कानून कुछ अलग अर्थ बता रहा है, तो उसकी जो मीनिंग है वो सुप्रीम कोर्ट ही बताएगा। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी बताया ना कि परामर्श का मतलब सहमति है, तो वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है। सुप्रीम कोर्ट अपने अकॉर्डिंग सारी चीज़ें समझने के बाद कई सारे सिद्धांतों का यूज़ करता है ये, उसके बाद संविधान की व्याख्या करता है और ये जो संविधान की व्याख्या करेगा वो अंतिम होगी। अब इसके अलावा इसके अलावा कई सारे कुछ अन्य शक्तियाँ भी हैं भारतीय सुप्रीम कोर्ट के पास, तो वो क्या है इसको देख लेते हैं। जैसे कि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में किसी प्रकार के विवाद का निपटारा करता है, इस संबंध में यह मूल विशेष एवं अंतिम व्यवस्थापक है। अब देखो, जो वाइस प्रेसिडेंट है, जो प्रेसिडेंट है, जब इनका इलेक्शन होता है तो अब इनके इलेक्शन में कोई निर्वाचन से संबंधित कोई विवाद खड़ा हो जाए तो इस मामले में भी इसकी भी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ही की जाती है और सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देगा वो सर्वमान्य होगा, सभी को मानना पड़ेगा। इसके साथ ही उच्च न्यायालय हाई कोर्ट में लंबित पड़े मामलों को यह मंगवा सकता है, उनका निपटारा कर सकता है। यह किसी लंबित मामले या अपील को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित भी कर सकता है। बात क्या, बात का मतलब यहाँ पे यह है, इसका मतलब यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि कोई मामला उच्च न्यायालय में पड़ा है बहुत लंबे समय से, तो उस मामले को सुप्रीम कोर्ट तुरंत मंगवा सकता है अपने अपने कोर्ट में कि हम इसकी सुनवाई करेंगे। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट एक हाई कोर्ट के मामले को दूसरे हाई कोर्ट के मामले को भी, मतलब दूसरे हाई कोर्ट को भी सौंप सकता है सुनवाई के लिए। तो ये सारी शक्तियाँ थी, ये सारे कार्य थे सुप्रीम कोर्ट के उच्चतम न्यायालय के, तो यहाँ पर हमने इसको समझ लिया। अब एक पार्ट और बनेगा इस वीडियो का जिसमें हम न्यायपालिका को पूरी तरह कवर कर लेंगे। तो आज के इस वीडियो में हमने मेनली कवर किया है सुप्रीम कोर्ट को, लेकिन फिर भी सुप्रीम कोर्ट के साथ कुछ और भी चीज़ें जुड़ी हैं, जैसे कि न्यायिक सक्रियता का अधिकार है सुप्रीम कोर्ट को, इसको भी मैं अगले आगे की वीडियोस में समझाऊंगा। तो यहाँ तक हमने सुप्रीम कोर्ट को पूरी तरह कवर कर लिया अच्छे से काफ़ी। और अभी हमें जो उच्चतम न्यायालय है, जो सॉरी उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट है और जो लोअर कोर्ट है, इनको भी अभी हमें समझना है, और पी I L वगैरह को भी हमें समझना है, जो जो जनहित याचिका है इसकी भी बात हमें करनी है ताकि हम न्यायपालिका को अच्छे से समझ सकें। देखो न्यायपालिका अपने आप में बहुत बड़ी है, तो पूरी तरह इसे कवर करने के लिए हमें काफ़ी गहराई से पढ़ना ही पड़ेगा। I hope यहाँ तक आपको मेरी सारी बातें समझ में आई हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपनी फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.